दोस्तों मैं सौरामली का आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ देखे 2023 में दोस्तों बहुत सारी नई न्यूक्तिया हुई हैं और उनसे संबंदित मैं आपको 45 ऐसे परसंड कवर कराऊंगा जोकि 2023 में होने वाली सभी प्रिक्साओं में पूछे जा सकते हैं यूटूब का CEO न्यूक्त किया मेरे प्यारे दोस्तों यूटूब से आप लोग पढ़ते हैं तो यूटूब का CEO आपको जुरूर पता होना चाहिए और यहां से कोशन 100% बनने की संभावना है तो पहले कोशन का Right Answer हैगा दोस्तों बिलकुल नील मोहन यानि की Right Answer दोस्तों B हो जाएगा आपको हर एक कोशन में दोस्तों इमेज भी देखने को मिलेगी ताकि आप उस कोशन को याद रख सकें दूसरा कोशन आता है हाल ही में किसे अंतरास्टिय सरम संगठन के बाहरी लेखा परिक्सक के रूप में चुना गया ये भी अच्छा कोशन हो सकता है और इस कोशन का दोस्तों सही उत्तर हैगा जी सी मुर्मो यानि की Option A Right Answer हो जाएगा ठीक है भई तीसरा कोशन आता है हाल ही में किसे सिवसेना का परमुख नामित किया गया है तो मेरे प्यारे दोस्तों सिवसेना के जो नए परमुख बने हैं कोन बने हैं दोस्तों एकनात सिंदे यानि की C Right Answer हो जाएगा भई ठीक है कोशन नमबर 4 आता है भारतिय वायुसेना के नए उपरमुख कोन बने हैं तो कोशन नमबर 4 का सही उत्तर क्या रहेगा बिल्कुल सही दोस्तों अमन प्रीत सिंग यानि की Right Answer C हो जाएगा तो आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं पाचवा कोशन आता है हिमाचल विधान सबा के नए अध्यक्स कोन चुने गए तो मेरे प्यारे दोस्तों इस कोशन का Right Answer हैगा कुलदीप सिंग पठानिया यानि की Option A Right Answer हो जाएगा भई ये भी अच्छा कोशन है और देखे अगर आपको कोई भी YouTube वीडियो का PDF डाउनलोड करना है तो Only Top Study आपको डाउनलोड कर लेना और 5 स्टार की रेटिंग कर देना आपको YouTube की सभी वीडियो की PDF फिरी में मिल जाए करेंगे बाकी दोस्तों 6000 के कोशन आंसर्स की जो हमारी Master PDF है ये मातर 150 रुपीज में आप परचेज कर सकते हैं और ये PDF मिलेगी हमारी वेबसाइट और WhatsApp नंबर से इस Master PDF में दोस्तों हमने कवर किया है History, Geography, Policy, Economics, Physics, Chemistry, Biology, Current Affair, Computer, Static GK यानि कि वो सारे सबजेक्ट जो एक्जाम में पूछे जाते हैं आप हमारी तीनों क्लासिस के टाइमिंग को नोट करिए चैनल के साथ में जुड़ जाइए ताकि कभी भी कोई भी वीडियो मिसना हो छटा कोशन दोस्तों हमारा क्या करा है रोयल चैलेंजर्स बेंगलूर की वोमेन किरकेट टीम का मेंटोर किसे न्यूक्त किया गया है ये भी काफी important कोशन हो सकता है तो मेरे प्यारे दोस्तों इस कोशन का right answer है rectangles भी रेट आंसर हो जाएगा दोस्तों अगला कोशन आता है भारत के नए उपरास्टिय सुरक्षा सलाकार DNS यानि कोन बने है तो इस कोशन का right answer क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों इस कोशन का सही उत्तर हैगा पंकज कुमार सिंग यानि की option D right answer हो जाएगा देखे मैं point to point आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ बिल्कुल भी समय बरबाद ना हूँ आपका data बरबाद ना हूँ और आपको information भी मिल जाए ऐसी मैं वीडियो बनाने की कोशिस करता हूँ अगर आपको पसंद आती है दोस्तो तो like कर दिया करें अपने भाई बैन दोस्तों के साथ में भी share कर दिया करें जो भी competitive exam की त्यारी करते हैं आठवा question है दोस्तो अमेरिका में भारतिय मूल की पहली महिला सिक जज कौन बनी है तो देखे बहुत ही ज़्यादा important question है याद रखेगा और आठवे question का दोस्तो right answer हैगा मनप्रीत मोनिका सिंग यानि की option दोस्तो ए right answer हो जाएगा भई नवा question आता है नीती आयोक के नए CEO कौन बने है दोस्तो अभी बिलकुल latest question है मान लीजे दो दिन पुराना ही question है तो यह जरूर याद रखेगा 100% पूछ जाएगा इस question का दोस्तो right answer हैगा B.V.R. सुबर्मन्यम यानि की C. right answer हो जाएगा अच्छा नीती आयोक के CEO आप लोगों ने याद कर लिया तो यहाँ पर दोस्तो नीती आयोक का जो नया उपध्यक्स बने थे दोस्तो उनको भी याद रखेगा कौन थे सुमन के बेरी तो वो मैंने आप पे question नहीं लिया साद आगे मिल जाए बट वो याद रखने आप लोगों ठीक है question number 11 है रक्सा मंत्राल्य ने थल सेना का नया उपर मुक किसे न्युक्त किया दोस्तो right answer हेगा MV सुचेंदर कुमार यानि की D right answer हो जाएगा भई ठीक है अगला question आता है दोस्तो UNICEF इंडिया के National Brand Ambassador कौन बने है ये भी बहुत important question है देखे जितनी भी नई न्युक्तिया हुई है यानि की option दोस्तो A right answer हो जाएगा अगला question आता है equatorial गिनी की पहली महिला परधान मंत्री कोन बने तो right answer क्या रहेगा दोस्तो Manuela Roka Boti यानि की right answer दोस्तो B हो जाएगा तो ये आपको याद रखना है question number 14 है तिलंगना की पहली महिला मुख्य सचीव कोन बनी है देखे पहला वर्ड जहाँ पर आ जाता है दोस्तो वो question आप 100% important mark कर लिया करें ठीक है और पहली महिला मुख्य सचीव बनी है तो ये बहुत जादा important हो जाता है right answer हैगा सांती कुमार ये right answer हैगा दोस्तो ठीक है चले अगला question आता है meta India जो की दोस्तो पहले facebook के नाम से था meta ठीक है न और instagram की मूल company का vice president किसे न्यूक्त किया है तो right answer हैगा संध्या देवनाथन तो ये आपको याद अखना है दोस्तो b right answer हो जाएगा अगला question आता है होकी इंडिया के नए अध्यक्स कोन बने है तो right answer हैगा दिली टिर्के यानि की right answer दोस्तो c हो जाएगा अगला question दोस्तो आता है table tennis federation of India TTFI की पहली महिला अध्यक्स कोन बने तो यहाँ पर दुबारे से दोस्तो पहली महिला अध्यक्स की बात आ गई है तो ये बहुत ज़्यादा important रहेगा right answer क्या रहेगा मेगना चोटाला यानि की option दोस्तो b right answer हो जाएगा भी अगला question आता है केंद्र सरकार ने आयूसमान भारत digital mission के निर्देशक के रूप में किसे निक्त किया दोस्तो right answer हैगा परवीन सर्मा को यानि की D right answer दोस्तो हो जाएगा अगला question आता है railway board के नए chairman एवं CEO कोन बने है दोस्तो right answer हैगा अनील कुमार लाहोटी यानि की C right answer दोस्तो हो जाएगा अगला question आता है दोस्तो बांगदेश के नए रास्पती कौन होंगे तो ये भी अभी सबसे latest question है दोस्तो देखें मोहमद साबुदीन चुपू यानि की right answer दोस्तो A हो जाएगा ये आपका अधकना है अगला question दोस्तो आता है 22 भारत्य विदी आयोग के नए अध्यक्स कोन न्यूक्त हुए है तो right answer एगा रितुराज अवस्थी यानि की दोस्तो option A right answer हो जाएगा अगला question आता है रास्टे पिछडा वर्ग आयोग के नए अध्यक्स कोन बने दोस्तो right answer एगा हंस राज गंगा राम अहीर यानि की right answer दोस्तो option A हो जाएगा तो यह आपको यादखना है अगला question आता है वहाँ निर्माता कमपनी Toyota Motor Corporation के नए CEO कोन बने हैं तो right answer दोस्तो क्या रहेगा कोजी सातो यानि की D right answer हो जाएगा अगला question आता है पेटियम पेमेंट बैंक के MD और CEO कोन बने हैं तो पेटियम पेमेंट बैंक के दोस्तो MD और CEO बने हैं सुरिंदर चावला यानि की right answer option A हो जाएगा अगला question दोस्तो आता है नियूजिलेंड के नए परधान मंत्री के रूप में किसे चुना गया है दोस्तो क्रिस हिपकिन्स यानि की right answer is option C दोस्तो अगला question आता है इसराइल के नए परधान मंत्री कोन बने तो right answer is बेंजामीन नेतेन्याहू यानि की C right answer हो जाएगा वही चेक गनराज्ये के नए रास्पती कोन बने है दोस्तो राइट आंसर हैगा पेट्रा पावेल यानि की option A right answer हो जाएगा अगला question आता है केंद्रिये सतरक्ता आयोग का कार्यवाह केंद्रिये सतरक्ता आयोग्त CVC किसे नियुक्त किया गया है तो इस question का right answer क्या रहेगा परवीन कुमार सिरिवास्त तो right answer is मोहमद यानि की right answer dोस्तो A हो जाएगा अगला question आता है अंतराष्टे ओलंपिक समीती IOC का फिर से अद्ध्यक्त किसे चुना गया राइट आंसर इस थोमस बाक यानि की ओपशन दोस्तो B राइट आंसर हो जाएगा वही 31 कोशन है BCCI के नए अध्यक्स कौन बने हैं तो इस कोशन का राइट आंसर हैगा रोजर बिन्गी यानि की A राइट आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है केंदर सरकार ने केंडरा बैंक के नए M.D. और C.O. के रूप में किसे न्युक्त किया दोस्तो राइट आंसर हैगा के सत्य नारायन राजू यानि कि ओप्षन दोस्तो C हो जाएगा सही उतर अगला कोशन आता है O.N.G.C. यानि कि Oil and Natural Gas Corporation की नए अध्यक्स कोन बने है दोस्तो राइट आंसर हैगा अरुन कुमार सिंग यानि कि ओप्षन ए राइट आंसर हो जाएगा वे अगला कोशन आता है स्विजरलेंड देश ने किस भारतिये को अपना मेतरी दूत Friendship Ambassador मतलब बनाया है तो राइट आंसर हैगा नीरा चोपड़ा का दोस्तो यानि कि बी राइट आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है रास्टिये खनीज विकास निगम के सुरी ने किस भौकिसर को अपना Brand Ambassador बनाया है तो इस कोशन का राइट आंसर हैगा निकैत जरीन को यानि कि राइट आंसर दोस्तो हो जाएगा अगला कोशन आता है केंद्र सरकार ने परसार भारती का नया CEO किसे नियुक्त किया दोस्तों गोरव दुवेदी इस कोशन का राइट आंसर हैगा यानि कि B is the right आंसर अगला कोशन आता है इंडियन ओलंपिक एसोसेशन की पहली महिला अध्यक्स कौन पनी तो right आंसर दोस्तों रहेगा PT उसा यानि कि A right आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है भारती रास्टी राजमार्ग पराधिकरण की नए अध्यक्स कोन बन गए हैं दोस्तों right आंसर हैगा संतोस कुमार यादव यानि कि B right आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है भारत के नए चुनाव आयुक्त इलेक्शन कमिशनर कौन बने दोस्तों right आंसर हैगा अरुन गोयल यानि कि C right आंसर हो जाएगा कोशन नमबर 40 है BCCI की नए चैन समीती के फिर से अध्यक्स कोन बने हैं दोस्तों right आंसर हैगा चेतन सर्मा यानि कि D right आंसर दोस्तों अगला कोशन आता है किस भारते मूल की महीला ने अमेरिकी रास्पती के लिए Republican Party से अपनी उम्मीदवारी की घोशना की है तो right आंसर इस निकी हेलीन यानि कि D right आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है हाल ही में नाबार्ड की नए अध्यक्स के रूप में किसे निक्त किया गया है तो right आंसर हेगा केवी साजी को यानि कि B right आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है टीबी मुक्त भारत केम्पेन का नेशनल एम्बेसेडर किसे बनाया गया तो right आंसर हेगा दीपा मलिक को दोस्तो यानि कि C right आंसर हो जाएगा अगला कोशन आता है हालही में जम्मू कस्मीर और लद्दाक उचनले का मुक्य नियादिस किसे निक्त किया गया है तो right आंसर हेगा N.Cortesworth Singh यानि कि right आंसर दोस्तो ओप्शन A हो जाएगा अगला कोशन आता है हालही में इलहाबाद कोर्ट का मुक्य नियादिस किसे निक्त किया गया है तो right आंसर रहेगा तो सही उत्तर रहेगा दोस्तो राजेस बिंदल जी को यानि कि B right आंसर हो जाएगा अब यह थे हमारे 45 कोशन एक टेस्ट का कोशन रहेगा इस वीडियो में जिसका आंसर सभी को कमेंट बोक्स में बताना होगा दोस्तो कोशन है बाइसवे भारतिये विधी आयो के नए अध्यक्स को निक्त हुए हैं तो जल्दी से इस question का answer comment box में बता दीजेगा और ये भी बता सकते हैं कि 45 में से आप लोगों ने कितने questions के answer सही कर लिया है अपना score मतलब और जो हमारी only top study की दोस्तो एप है इसको जरूर डाउनलोड करिए ये आपके mobile बर होनी चाहिए जिसमें आपको daily current affair, youtube videos और भी बहुत स सारी चीजे मिल जाती है, 6000 के question answers की एक हमारी masterpedia पे दोस्तो जिसमें आपको 150 rupees में सारे के subject के question answers मिल जाते हैं और वो भी दोस्तो important question answers का एक collection जिसमें आपकी history, geography, politics, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static, gk, और भी बहुत सारी चीजे हैं जो कि आपको cable मात्र 150 rupees में मिल जाती हैं इसका link मैंने description box में भी दे दिया है, आप तीनों classes के timing को note करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके, चैनल के साथ में आज ही जुड़ जाएए, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी वीडियो आएगी आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्पून रहेगी, point to point रहेगी दोस्तो, कोई भी unnecessary ब मिलते हैं नेक्स के लाज में, thank you so much, bye bye everyone take care, क्या लखे अपना